हेलो फ्रेंड्स मैं विसुजी स्वागत करता हूँ एक बाफिट से आपका वल्डविन टिटोरिल में दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ वाट इस अकाउंट एंड इसके टाइपस के बारे में तो दोस्तो वीडियो को अंतर देखीगा जिससे आपको यह पता चल सके कि अकाउंट क्या होता है और इसके टाइपस के बारे में आपका जाता समय न लेते हुए हम चलते हैं अपनी वीडियो की ओर दोस्तों शुरुआत करते हैं अकाउंट से यानि अकाउंट क्या होता है तो दोस्तों किसी व्यक्ति वस्तु अथवा आयवय के संचिप्थ विवरण को उस व्यक्ति वस्तु अथवा आयवय का खाता कहते हैं दोस्तो यदि types of account की बात करें तो यहाँ पिर दोस्तो हम types of account एक चार्ट के मादिम से आपको दरसाएंगे दोस्तो अकाउंट क्या होता है यह तो हमने जान लिया अब हम बात करते हैं types of account तो दोस्तो accounts के हम दो types बताएंगे पहला personal account दूसरा impersonal account दोस्तो अगर बात किया जाए personal account की तो personal account में भी तीन types होते हैं पहला natural personal account दूसरा artificial personal account तीसरा representative personal account दोस्तो यदि हम बात करें impersonal account की तो impersonal account के भी दो types होते हैं पहला real account दूसरा nominal account दोस्तो यदि हम बात करें real account की तो real account के भी दो types होते हैं पहला tangible real account दूसरा intangible real account दोस्तो इस chart के माध्यम से हमें accounts के type पता चल गए अब इसके क्या क्या advantage होते हैं ये हम जानेंगे पहला जो account है वो है personal account personal account में किसी वेक्तियों फर्मों अथ्वा company के नाम से खोला जाता है दोस्तो personal account में भी तीन types है पहला है natural personal account दोस्तो natural personal account में जैसे राम, सयाम, मोहन आदी के खाते खोले जाते हैं और दूसरा जो है artificial personal account दोस्तो, artificial account में ऐसे खाते खोले जाते हैं जैसे किसी व्यक्ति, फर्म, संस्ता, आदी इसके बाद जो आता है वो है representative personal account यानि जो खाते किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के सम्हू का प्रतिनिधित्व करते हैं प्रतिनिधि व्यक्ति खाते कहलाते हैं जैसे दे वेतन, दे किराया, पुरुवत, भीमा, आदी दोस्तो, दूसरा जो है वो है impersonal account इसके भी दो होते हैं real account और nominal account दोस्तो, real account वह account है जिसे हम लोग देख वच्छू सकते हैं जैसे रोकर, फरनीचर, माल, इत्यादी दोस्तो, nominal account वह account है जिसे हम लोग देख वच्छू नहीं सकते जैसे किराया, छूट, कमीशन, इत्यादी दोस्तो, real account के भी दो types होते हैं tangible real account, intangible real account tangible account में जिसे हम लोग देख वच्छू सकते हैं जैसे रोकर, मसीन, फरनीचर, इत्यादी और intangible account में जिसे हम लोग देख वर चूँ नहीं सकते हैं जैसे ख्याती, patent, इत्यादी दोस्तो, account में केवल तीन account ही mainly रूप से चलते हैं जैसे personal account, real account और nominal account personal account दोस्तो, व्यक्तिकत खाता में किसी व्यक्ति, संस्था, company या company का खाता व्यक्तिकत खाता कहलाता है real account यानि वास्तविक खाता वैपार की संपत्ति से संब्दित खाता, वास्तविक खाता कहलाता है इसे संपत्ति खाता भी कहते हैं nominal account यानि और वास्तविक खाता आयवय वह लाभानी से संबद्धित खाता और वास्तविक खाता कहलाता है इसे आयवय खाता भी कहते हैं दोस्तो आसा करता हूँ आपको इस वीडियो के माध्यम से अकाउंट क्या होता है और इसके कौन-कौन से टाइट है यह पता चल गया होगा कि ऊजँ आपको गया हुरिंगरी से वास्तोंस मेंद आपको बड़िंगरी से टाइब क्नाओ क्वेशोरी से टाईब क्सट草ना आसार $ libr ङम से बढको चक्योंसे ऐसे बाल Giू में सम्ट खाता में आपको प्नाभरी चाईब क्सक्ता में आपको